नमस्कार आपके साथ में हूँ प्रयांका आप देख रहे हैं सिर्व सच नकसल प्रभावित इलाकों में नकसलियों के आतंक को खत्म करने के लिए और उन्हें गिरफतार करने के लिए लगतार अभ्यान चलाय जा रहे हैं और ऐसे में 36 गड़ के बीजापूर और दंतेबाड़ा में DRG के जवानों ने रविवार को पांच नकसलियों के समारक को तोड़ गिराया है बतादे कि यहाँ 5 नकसली के स्मारक बने हुए थे इनमें धन्तेबार में 8 लाक रुपए नामी महिला नकसली का स्मारक बना हुआ था और बीजापुर में भी जवानों ने 3 नकसली के स्मारक को तोड़ गिराया है मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पुलिस का दावा है कि अब इन इलाकों में एक भी नकसली का समारक नहीं बचा है इस बात की पुष्टी दोनों जिलों के पुलिस अफसरों ने की है बता दे कि डियार जी के जवान सर्चिंग पंडिक ले थे इसी दोरान सूचना मिले कि बुर्गुम गाउं में कुछ महिने पहले ही नकसली ने समारक बनाए है जिसके बात जवानों ने वहाँ पहुचकर इन समारकों को जड़ से तोड़ फेका है मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक S.P. अभिशेक पल्लब ने बताया कि जिसे नामी महिला नकसली का समारक था वो विज्जे 2017 में बुर्गुम में हुई पुलिस मुट भीड में मारी गई थी ये नकसली मंडी वाले नकसली के समारक इसलिए बनाते हैं ताकि मरने के बाद भी उन्हें याद रखा जा सके और ऐसे ही इलाकों में पुलिस अपनी पहुच बढ़ा रही है और इसका रिवाई में पुलिस को गाउवालों का साथ भी मिल रहा है आपको बताते कि ये नकसली कई बार समारक बनाते समय समारक के नीचे आईटी बन लगा लेते हैं जिससे कि समारक को तोड़ने आने वाले जवानों को काफी खत्रा रहता है चले आपको बताते हैं कि बीजापूर में किम नकसली के समारक को तोड़ा गया है बीजापूर एक नकसल प्रभावित इलाका है इस दिले में नकसल शेकर जैगूर और दर्भा के जंगलों में भी नकसलियों ने शहीद समारक बना रखे थे सर्चिंग पर निकले जवानों ने जैगूर में एक दर्बा के जंगलों में दो नकसली समारक को पूरी तरह से द्वस्त कर दिया है मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक बीजापूर SP कमलोचन कश्यप ने बताया कि कूटरू और जांगला ठाने के जवानों और CRPF की टीम ने ये कारिवाई की है इस वीडियो में फिलाल इतना ही अगली वीडियो में हम फिर हाजर होंगे कुछ ऐसी ही खबरों के साथ अब तक लिए आप बने रहे हैं सिर्फ सच के साथ दोस्तों अगर आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो हमारे चानल को सब्सक्राइब करें साथ ही आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें जरूर बताए और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूले ताकि हमारी खबरों का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके